Number ten, from top of the building the 15 meter high the angle of elevation the top of the tower is found to be a 30 degree. तो यहाँ देखो ये जो स्क्वायर शेप है वो बिल्डिंग दे रखी है, तो बिल्डिंग की जो हाइट है वो कितनी दे रखी है, 50 मीटर। तो बिल्डिंग के ऊपर यहाँ एक tower लगा हुआ है, तो ये tower है, तो tower कितना है, ए और ई। तो यहाँ देखो ये बिल्डिंग का ये टॉप पॉइंट है, तो बिल्डिंग का ये टॉप पॉइंट के ऊपर यहाँ से वो जब tower को देखेगा तो एंगल ऑफ एलिवेशन कितना बन रहा है, 30 degree. From the bottom of the same building the angle of elevation of a top of the tower is found to be a 60 degree. तो देखो ये जो बिल्डिंग का बॉटम पार्ट है, तो ये जो बिल्डिंग के बॉटम को जब वो tower के टॉप को देखेगा तो यहाँ जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है वो कितने डिग्री का है, 60 डिग्री। देन फाइंड करेंगे हाइट ऑफ tower. तो एक तो हम हाइट ऑफ tower ये फाइंड करेंगे and the distance between the tower of building, तो डिस्टेंस यहाँ से लेके यहाँ तक का। तो ये स्क्वायर शेप है, जितना डिस्टेंस यहाँ है उतना ही ये है, तो इसलिए मैंने सी डी और बी ई को इक्वल ले लिया है एक्स के। तो यहाँ देखते हैं फर्स्ट ट्रायंगल लेंगे ए बी ई, तो ट्रायंगल ए बी ई में टेन थर्टी डिग्री वो किसके इक्वल हो जाएगा, तो वो होगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस के। तो परपेंडिकुलर कितना है ए ई, तो इसमें ए ई परपेंडिकुलर है और बेस कितना है बी ई। तो ए ई की वैल्यू कितनी है वो एच माइनस फिफ्टीन दे रखी है, तो ये हमने खुद ही सपोज की थी, यहाँ पे 15 था तो ये एच माइनस फिफ्टीन, जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये टोटल आ जाएगी एच। तो बी ई कितना दे रखा है वो है एक्स। तो टेन थर्टी की वैल्यू किसकी इक्वल होती है one upon under root three h minus fifteen upon x. तो यहाँ पे हम x की वैल्यू निकालेंगे तो x कितना आ गया under root three h minus fifteen. तो ऐसे ही दूसरी ट्रायंगल ले लेंगे ए सी डी, तो ट्रायंगल ए सी डी में, तो ए सी डी में परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा ए डी, तो यहाँ लिख देंगे टेन सिक्सटी डिग्री। तो इसमें परपेंडिकुलर कितना है ए डी, तो A D upon C D. तो ए डी की जो वैल्यू है वो कितनी है एच और सी डी कितना है एक्स। तो टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है under root three h upon x. तो एक्स कितना आ गया, एक्स हमारे पास आ गया h upon under root three. ये भी एक्स की वैल्यू है, ये भी एक्स की वैल्यू, इसको हम 1 ले लेंगे, इसको 2, तो लिखेंगे फ्रॉम 1 एंड 2। तो ये under root three h minus fifteen x की ये वैल्यू थी, इसको इक्वल रख लेंगे h upon under root three. तो सॉल्व करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, अंडर रूट थ्री से अंडर रूट थ्री कैंसिल होके कितना आ गया 3 H minus fifteen is equal to H. तो ये आ गया three H minus forty five is equal to H. तो थ्री एच में एच माइनस किए इक्वल टू फोर्टी फाइव, तो two H is equal to forty five, तो एच कितना आ गया फोर्टी फाइव डिवाइडेड बाय टू। तो ये इसको सॉल्व किया तो ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव की वैल्यू आई ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। तो ये क्या आ गई हमारे पास, ए से लेके डी तक का टोटल डिस्टेंस। ये जो टोटल हाइट थी ना ए और डी की, tower से लेके बिल्डिंग तक की, वो कितनी आ गई ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। नेक्स्ट है हम x की वैल्यू निकालेंगे तो x कितना आ जाएगा, तो x equal to under root three, तो h, h की जगह क्या लिख देंगे twenty two point five minus fifteen, तो ये आ जाएगा अंडर में से माइनस फिफ्टीन किए तो कितना आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव। तो अंडर रूट थ्री किसकी इक्वल होता है one point seven three two into seven point five, दोनों को मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया ट्वेल्व पॉइंट नाइन नाइन मीटर। तो यहाँ पे एक बार देखो ये x कितना निकला है ट्वेल्व पॉइंट नाइनटी नाइन, तो ये जो हाइट थी, हाइट यहाँ से लेके यहाँ तक निकली ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, और ये जो x है डिस्टेंस यहाँ से लेके यहाँ तक का वो कितना निकला ट्वेल्व पॉइंट नाइन।